हट कर बैठा चाँद एक दिन माता से यह बोला, सिलवा दो माँ मुझे ऊन का मोटा एक झिंगोला। सन सन करती हवा रात भर जाड़े से मैं मरता हूँ, ठिठुर ठिठुर कर किसी तरह यात्रा पूरी करता हूँ। आसमान का सफ़र और ये मौसम है जाड़े का, ना हो तो कुर्ता ही सिलवा दो मुझे कोई भाड़े का। बच्चों, ये कविता आपने बहुत सुनी होगी। ये कविता चंदा मामा के बारे में है और इस कविता में चंदा मामा ने अपनी माँ से ये जिद की है कि उन्हें कोई कपड़ा सिलवा दिया जाए जिससे कि रात की ठंडक में वो बच सके। लेकिन क्या राज है कि आखिर उनकी माँ उनके लिए कोई कपड़ा नहीं सिलवा पा रही हैं? और इसी राज में आज का हमारा विषय छुपा हुआ है, जो कि है चंद्रमा की कलाएँ। तो आइए बच्चों, हम सब लोग जानते हैं कि आखिर चंद्रमा की कलाएँ क्या होती हैं। सबसे पहले हम ये जानते हैं कि चंद्रमा की कलाओं का हमारे परिवेश पर क्या असर होता है। महीने में एक बार पूर्णमासी का चाँद होता है जब चंद्रमा पूरा दिखाई देता है, और इसी तरह महीने में एक दिन अमावस्या का चाँद होता है जब चंद्रमा अंधेरे में बिल्कुल भी दिखाई नहीं देता और काफी अंधेरा होता है। और यही स्थिति चंद्रमा की कलाएँ कहलाती हैं, जिसकी परिभाषा अगर हम देखें, चंद्रमा के चमकीले उजाले वाले भाग की आकृति के घटने बढ़ने को चंद्रमा की कलाएँ कहते हैं। इस तरह से एक बात बिल्कुल साफ हो जाती है कि चंद्रमा की स्थिति में परिवर्तन, जो उसका प्रकाशित भाग है, उसकी आकृति में परिवर्तन ही उसके अंधेरे और उजाले भाग के घटने बढ़ने के लिए जिम्मेदार होती हैं। और आइए अब हम ये देखते हैं, चंद्रमा का जो भाग सूर्य के सामने होता है वहाँ प्रकाश रहता है तथा जो भाग पीछे की ओर होता है वहाँ अंधेरा रहता है। और इसी बात में ये हमारा रहस्य छुपा हुआ है कि चंद्रमा का जो भाग सूर्य के सामने होगा वो पूरी तरह प्रकाशित होगा और जो भाग सूर्य के प्रकाश की पहुँच में नहीं है वो भाग अंधेरा होता है और वहाँ रात होती है या वहाँ पर अंधकार होता है। और इस तरह से चंद्रमा की कलाएँ यानी उजाले वाले भाग का घटना और बढ़ना इस पूरी स्थिति के लिए जिम्मेदार होता है। अब अगर इस घटना को थोड़ा हम और विस्तृत रूप से समझना चाहें तो आप सभी जानते हैं कि चंद्रमा हमारी पृथ्वी का एक उपग्रह है जो कि पृथ्वी के चारों ओर घूमता है।
इस स्थिति पे अगर हम देखें तो एक स्थिति अमावस्या की है जब चंद्रमा पूरा काला है और एक स्थिति पूर्णिमा की है जब चंद्रमा पूरा प्रकाशित है। और अगर हम यहाँ से देखें तो पूर्णमासी के बाद चंद्रमा का जो भाग प्रकाशित है वो भाग थोड़ा सा कम होने लगता है, यानी कि पूरे भाग से थोड़ा सा भाग अंधेरा हो जाता है और जो भाग पूरा प्रकाशित था उसकी आकृति कम हो जाती है। फिर उसके अगले दिन थोड़ा सा भाग और अंधेरा हो जाता है, यानी कि अंधेरे भाग में क्रमशः यानी धीरे-धीरे बढ़ोतरी होती है। और इस तरह से फिर उसके अगले दिन अंधेरा भाग थोड़ा थोड़ा और बढ़ता है, इस तरह से अंधेरा भाग थोड़ा और बढ़ता है और धीरे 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 हम देखते हैं कि एक के बाद एक दिन बीतने के बाद चंद्रमा का जो काला भाग है उसकी आकृति प्रकाशित भाग से ज्यादा हो जाती है। और अगर हम देखें तो आप सभी ये जानते होंगे कि इस तरह से जो ये स्थिति आ रही है ये कृष्ण पक्ष की स्थिति होती है। और कृष्ण पक्ष की स्थिति में जब चंद्रमा का ये देखिए अंधेरा भाग और बढ़ता जा रहा है, प्रकाशित भाग कम होता जा रहा है। और इस तरह से एक के दिन एक के बाद एक एक स्थिति ऐसी आती है जब चंद्रमा का भाग पूरा काला हो जाता है, चंद्रमा पूरा काला हो जाता है। ये अमावस्या की स्थिति होती है। इसके बाद अगर हम देखें तो अमावस्या के ठीक अगले दिन चंद्रमा का थोड़ा सा भाग हमें प्रकाशित दिखाई पड़ता है, यानी थोड़ा सा भाग उजाला होता है। और फिर वही क्रम से एक दिन बीतने के बाद प्रकाशित भाग की आकृति बढ़ती है, अंधेरे वाले भाग की आकृति थोड़ी घटती है। और इस तरह से प्रकाशित भाग धीरे-धीरे बढ़ता जा रहा है और जो भाग अंधेरा है वो धीरे-धीरे घटता जा रहा है। ये स्थिति हमारी शुक्ल पक्ष की स्थिति है। और फिर अपने निश्चित समय पर जो भाग अंधेरा है वो पूरी तरह कम हो जाता है और पूरा चंद्रमा प्रकाशित होता है, यानी कि फिर से अपने पूर्णमासी की स्थिति में। और यही बात बताना चाहेंगे बच्चों आपको कि अमावस्या के ठीक अगले दिन जब चंद्रमा थोड़ा सा प्रकाशित होता है उसी दिन ईद का उत्सव भी मनाया जाता है, यानी कि लोग कहते हैं चंद्रमा का जो चाँद दिख गया और उसके बाद ईद का त्योहार हम मनाते हैं। और इस तरह से आप जानते हैं कि हम अमावस्या को दिवाली का त्योहार मनाते हैं और पूर्णमासी को हम होली का उत्सव मनाते हैं। अब अगर हम पूर्णमासी की स्थिति को देखना चाहें तो एक और चित्र के द्वारा हम बेहतर ढंग से समझ सकते हैं। एक रात का ये चित्र बना हुआ है और इस रात में देखिए तारे चमक रहे हैं और इन तारों के बीच में पूरा चंद्रमा प्रकाशित हो रहा है। पूरा चंद्रमा गोल एकदम थाली सा है। इसमें कहीं भी कोई भाग इसका अंधेरा नहीं है। ये है पूर्णिमा का चाँद, यानी इसी दिन हम होली का त्योहार मनाते हैं। हम इस दिन रक्षाबंधन का भी त्योहार मनाते हैं। अब अगर हम इस बात को और विस्तृत ढंग से समझना चाहते हैं तो एक प्रयोग के द्वारा हम इसको कर सकते हैं, जो कि घर पे बहुत ही आसानी से हम कर सकते हैं। आइए, कमरे में बिल्कुल अंधेरा हो तो ऐसी स्थिति में हम देखेंगे कि जो गेंद है, इसको हम मान लेते हैं चंद्रमा की स्थिति और टॉर्च को हम सूर्य का प्रकाश मानते हैं। और ये देखिए किस प्रकार से जब सूर्य की रोशनी इस गेंद पर पड़ रही है तो इसके ठीक सामने का जो भाग है, जो भाग चंद्रमा का सूर्य के प्रकाश की ओर है, वो तो प्रकाशित है, लेकिन इसके ठीक पीछे का जो भाग है, वो अंधेरे में है। यानी कि बिल्कुल ठीक इसी तरह जब हम आकाश में चंद्रमा को देखते हैं तो वो उसके सामने का भाग होता है जो कि प्रकाशित रहता है और हमें दिखाई पड़ता है। ये इसकी एक कला है। और साथ ही साथ अगर उसके ठीक दूसरे दिन या तीसरे दिन चंद्रमा अपनी आकृति में परिवर्तन करेगा, अपनी स्थिति में परिवर्तन करेगा, तो उसकी कला पर भी इसका बिल्कुल प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि चंद्रमा सूर्य के प्रकाश से ही प्रकाशित होता है। ये बात आप सभी जानते हैं। तो मुझे पूरी उम्मीद है बच्चों कि इस तरीके से आपको ये प्रयोग बिल्कुल समझ में आ गया होगा और आप इसको घर में अपने किसी अंधेरे कमरे में टॉर्च और गेंद की सहायता से बहुत ही आसानी से कर पाएँगे। और इस तरह से चंद्रमा की कलाओं को आप घर पर भी बहुत ही आसानी से समझ पाएँगे। साथ ही साथ जो कविता मैंने शुरुआत में कही थी चंद्रमा की माँ के बारे में और चंद्रमा के बारे में, तो उसका भी रहस्य इसी में छुपा है कि शायद चंद्रमा की कलाओं के कारण ही उनकी माँ उनको आज तक कोई कपड़ा सिलवाकर नहीं दे पाई है। है ना मजेदार बात? तो इस तरह से चंद्रमा की कलाओं का विषय इसके बारे में आज हमने सीखा।